एक रात के इतने पैसे मिल रहे हैं मतलब गाना गाने के।
क्यों नहीं गा रहे?
पर वो लोग कुछ बजाने को ना बोल दे, यही सोच के घबराहट सी हो रही है।
तो उसके लिए अलग से पैसे ले लो।
हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Dream Girl 2 movie के बारे में और gadar 2 movie के box office collection के बारे में। हम जानेंगे कि किस मूवी ने आज सबसे ज़्यादा box office collection किया है। तो दोस्तों वीडियो में बने रहे। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती तो लाइक करिए, अगर नहीं अच्छी लगती तो डिसलाइक करिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Dream Girl 2 movie के box office collection के बारे में। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Dream Girl 2 movie की कास्टिंग के बारे में। इसमें आयुष्मान खुराना, अनन्या पांडे, राजपाल यादव, विजय राज, परेश रावल, इसे डायरेक्ट किया राज सिंदलिया ने और इस मूवी का बजट सिर्फ 35 करोड़ रुपए है। तो दोस्तों आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम बात करने वाले हैं Dream Girl 2 movie के box office collection के बारे में। तो अब हम बात करेंगे Dream Girl 2 movie के पहले दिन के box office collection के बारे में। Dream Girl 2 movie ने अपने पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन किया था 10 करोड़ उनहत्तर लाख रुपये और इसका पहले दिन का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन होता है 12 करोड़ तिहत्तर लाख रुपये। और इस मूवी ने अपने पहले दिन ओवरसीज से कमाए थे 3 करोड़ 3 लाख रुपए। और Dream Girl 2 movie ने अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन किया था 16 करोड़ 3 लाख रुपए, जो कि बहुत ही शानदार कलेक्शन निकल के आया Dream Girl 2 movie का। तो अब हम बात कर लेते हैं Dream Girl 2 movie के दूसरे दिन के box office collection के बारे में। Dream Girl 2 movie ने अपने दूसरे दिन इंडिया नेट कलेक्शन किया था 14 करोड़ 6 लाख रुपए। और Dream Girl 2 movie का दो दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन होता है 25 करोड़ 75 लाख रुपए। और Dream Girl 2 movie का दो दिनों का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन होता है 29 करोड़ उनहत्तर लाख रुपए। और Dream Girl 2 movie का दो दिनों का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन होता है 35 करोड़ 6 लाख रुपए। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसके तीसरे दिन के box office collection के बारे में। आज ये मूवी अपने तीसरे दिन कमा रही है 16 करोड़ 6 लाख रुपए और इसी के साथ इसका तीन दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन होता है 41 करोड़ छियानवे लाख रुपए। इसका तीन दिनों का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन होता है 51 करोड़ 10 लाख रुपए। Dream Girl 2 movie ने अपने तीन ही दिनों में अपना बजट रिकवर कर लिया है। और दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना। तो अब हम बात करेंगे gadar 2 movie के box office collection के बारे में। आप सभी को पता ही होगा कि gadar 2 movie ने सिनेमा घरों में गदर मचा दिया है। gadar 2 movie की कमाई रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। तो सबसे पहले हम इसके कास्टिंग के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें है सनी देओल, अमीषा पटेल, उत्कर्ष शर्मा और इसे डायरेक्ट किया है अनिल शर्मा ने। साथ ही में हम इसके बजट के बारे में भी बात कर लेते हैं। gadar 2 movie का बजट सिर्फ 60 करोड़ रुपए है। और दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसके box office collection के बारे में। लेकिन इससे पहले आप आपको बता दें कि इसका तीसरा हफ्ता शुरू हो चुका है और इसके तीसरे हफ्ते के सामने है Dream Girl 2 movie. लेकिन फिर भी इस मूवी को कोई फ़र्क नहीं पड़ा, इसके box office collection में कोई गिरावट नहीं आई, बल्कि ग्रोथ देखी गई है इन दिनों में। gadar 2 movie ने अपने पहले दिन कमाए थे 40 करोड़ 10 लाख रुपए अपने वीकेंड पे, मतलब अपने 3 दिनों में कमाए थे इस मूवी 134 करोड़ 88 लाख रुपए। और इस मूवी ने एक हफ्ते में कमाए थे, मतलब अपने 7 दिनों में कमाए थे दोस्तों 84 करोड़ 63 लाख रुपए। और अब हम बात कर लेते हैं इसके दूसरे हफ्ते के बारे में। gadar 2 movie ने अपने दूसरे हफ्ते में कमाए थे, मतलब 14 दिनों में कमाए थे 419 करोड़ 10 लाख रुपए। और अब हम बात कर लेते हैं इसके तीसरे हफ्ते के बारे में। इस मूवी ने अपने 15वें दिन पे कमाए थे 7 करोड़ 10 लाख रुपए और अपने 16वें दिन पे कमाए थे 13 करोड़ 69 लाख रुपए। और अब हम बात कर लेते हैं इसके 16 दिनों के टोटल इंडिया नेट कलेक्शन के बारे में। gadar 2 movie का 16 दिनों का टोटल इंडिया नेट कलेक्शन होता है 439 करोड़ 96 लाख रुपए। और gadar 2 movie का टोटल 16 दिनों का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन होता है 520 करोड़ 7 लाख रुपए। और इस मूवी ने ओवरसीज से कमाए हैं 54 करोड़ 2 लाख रुपए। और इसी के साथ इसका 16 दिनों का total world wide gross collection होता है 576 करोड़ 3 लाख रुपए। और अब हम बात कर लेते हैं इसके 17वें दिन के बारे में, मतलब आज ये मूवी कितने का box office collection कर रही है। आपको बता दें कि इस मूवी का ये तीसरा संडे है और अपने तीसरे संडे पर ये मूवी बहुत ही बेहतरीन कलेक्शन कर रही है। जो रिपोर्ट अभी तक आई है उसके हिसाब आज ये मूवी कमा रही है 16 करोड़ रुपए, जो कि बॉलीवुड के इतिहास में ये पहली मूवी बनी है जो अपने तीसरे संडे पर 16 करोड़ रुपए कमा रही है। और इसी के साथ इसके 17 दिनों का total world wide gross collection होता है 586 करोड़ 96 लाख रुपए। और दोस्तों gadar 2 movie कितने का box office collection करेगी, 700 करोड़, 800 करोड़ या 1000 करोड़? तो दोस्तों आप ये भी बताना आपको इन दोनों में से कौन सी मूवी अच्छी लगी है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।